मार्केट में आ गया है covaxin, covishield और स्पुतनिक फाइव। अब सवाल उठता है कि कौन सी Vaccine कितनी इफिशियंसी में है, मतलब किसको लगाया जाए। सिंपल सी बात है, आप Vaccine लगाने जाओगे तो सवाल ये उठता है ना किसको लगाया जाए। तो मोस्ट प्रोबेबली बहुत सारे लोग जो है वो covishield लगवा चुके हैं। covaxin और स्पुतनिक फाइव की बात की जाए तो उन्हें डब्ल्यू एच ओ अप्रूवल अभी तक नहीं मिला है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि ये ख़राब है। हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने covaxin को अभी हाल में लगाया। covaxin का सबसे प्लस पॉइंट ये है कि आप उसको एक महीने के अंतर्गत लगा सकते हैं उसका डोज, लेकिन covishield के लिए कम से कम आपको डेढ़ से दो महीने इंतज़ार करना पड़ेगा। अभी हाल में जो जिन्होंने मई में लगाया था उनको ये लगवाना पड़ रहा है अगस्त में, तो आप समझ सकते हो दो से तीन महीने की गैप दिए जा रहे हैं। लेकिन क्या ये गैप ज़्यादा है? तो ऐसा नहीं है, ये एक प्रोसेस के थ्रू हो रहा है। covishield भी क्या होता है, आरएनए लिया गया है, ये एक्चुअली स्पाइक प्रोटीन निकाला गया है, चिंपांजी में ये निकला है, चिंपांजी के डंग में ये मिला था और उसी से ये बनाया गया है covishield. तो इम्पॉर्टेंट तो ये तीनों हैं और अच्छा भी है, लेकिन अगर इफिशियंसी की बात की जाए तो अगर हम covishield की बात करें तो उसकी एफिशिएंसी सिक्सटी टू नाइन्टी के बीच में बताया गया है। covaxin की भी एफिशिएंसी को यही बताया गया है सिक्सटी टू नाइन्टी के बीच में। स्पुतनिक फाइव का भी सिक्सटी टू नाइन्टी के बीच में है। अगर अप्रूवल की बात की जाए तो covaxin और स्पुतनिक फाइव को डब्ल्यू एच ओ अप्रूवल नहीं मिला है। अगर हम लोग इफ़ेक्ट की बात करें, साइड इफ़ेक्ट की बात करें, तो अभी तक covaxin का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं दिखा है। जिन्होंने भी लगाया है वो बिल्कुल ठीक है। covishield के साइड इफ़ेक्ट आ चुके हैं और बहुत सारी कंट्री ने इसे बैन भी किया है। तो ये सवाल है। और अगर बेस्ट पूछा जाए तो India में भी इंटर भी नहीं हुआ है, जो कि फ़ाइज़र है, जिसको बहुत अच्छा बताया जा रहा है क्योंकि उसकी एफिशिएंसी नाइन्टी परसेंट एबव है।